रायसेन से हमारे संवाददाता Sharad Sharma की रिपोर्ट। रथ पर सवार होकर निकले जगन्नाथ स्वामी। रायसेन जिले के बेगमगंज में जगन्नाथ स्वामी की रथ यात्रा बड़ी धूमधाम से निकाली गई, जिसमें भगवान जगन्नाथ के साथ सुभद्रा एवं बलदाऊ विराजमान थे। क्षेत्रीय विधायक ठाकुर रामपाल सिंह राजपूत एवं पूर्व विधायक देवेंद्र पटेल, राजेंद्र सिंह तोमर, नगर पालिका अध्यक्ष संदीप लोधी एवं कई जनप्रतिनिधि, समाज के प्रबुद्ध नागरिक, महिला, पुरुष इस रथ यात्रा में शामिल थे। रथ यात्रा नगर के माला फाटक स्थित जगदीश मंदिर से प्रारंभ हुई, जो नगर के मुख्य मुख्य मार्गों से निकाली गई। करीब पंद्रह फीट ऊंचे सुंदर रथ पर विराजमान थे जगदीश स्वामी। बलदाऊ एवं सुभद्रा को बैठाल कर यात्रा सुबह स्थानीय जगदीश मंदिर से नगर भ्रमण के लिए निकली, जिसमें अनेक श्रद्धालुओं ने अपने हाथों से रथ खींचकर रथ यात्रा का संचालन किया। नगर के मुख्य मुख्य मार्गों से होकर दशहरे मैदान रामनगर वाले मंदिर पहुंची, जहां पर रात्रि विश्राम कर अगले दिन पुनः वापस जगदीश मंदिर के लिए रथ यात्रा निकलेगी, जहां रथ यात्रा का समापन किया जाएगा। उल्लेखनीय है कि पूरे जिले में केवल बेगमगंज में ही पिछले इक्यावन वर्षों से सफलतापूर्वक रथ यात्रा का संचालन किया जा रहा है, जिसमें हजारों की संख्या में लोग दर्शन करने आते हैं। अड़ोस पड़ोस के गांव के लोग भी, महिला पुरुष एक बार बलदाऊ और श्री कृष्ण के दर्शन करने के लिए पहुंचते हैं। दर्शन करने के लिए तहसील भर से, दूर दूर से, ग्राम से सुल्तानगंज, सुनबाहा, सिलवानी, गिरदगंज आदि अनेक ग्रामों से हजारों की संख्या में लोग दर्शन करने के लिए नगर में पहुंचे, जहां पर भगवान जगन्नाथ के दर्शन करने के लिए कतारबद्ध तरीके से खड़े देखे गए। जैसे ही रथ यात्रा प्रारंभ हुई तो उनके रथ के आगे आगे भीड़ उमड़ पड़ी। भगवान श्री कृष्ण के अवतार जगन्नाथ जी की रथ यात्रा में शामिल होने का पुण्य सौ यज्ञों के बराबर माना जाता है। शहर में होने वाली जगन्नाथ रथ यात्रा उत्सव के समय आस्था का जो भव्य उत्सव देखने को मिलता है, वह कहीं और दुर्लभ है। इस रथ यात्रा में के दौरान भक्तों को सीधे प्रतिमा तक पहुंचने के सुनहरा अवसर प्राप्त होता है और दर्शन लाभ मिलते हैं। जगन्नाथ रथ यात्रा दस दिवसीय महत्व उत्सव होता है। यात्रा की तैयारी अक्षय तृतीया के दिन श्री कृष्ण, बलराम और सुभद्रा के रथों के निर्माण के साथ ही शुरू होती है। भारत के चार पवित्र धामों में से एक है पुरी, जहां पर 800 वर्ष पुराने मुख्य मंदिर में योगेश्वर श्री कृष्ण जगन्नाथ के रूप में विराजते हैं।
साथ ही यहाँ पर बलभद्र एवं सुभद्रा भी हैं। आइए हम बताते हैं इस यात्रा का इतिहास और तीनों रथों के बारे में खास बातें। पौराणिक कथाओं के अनुसार राजा इंद्रद्युम्न भगवान जगन्नाथ को साबर राजा के यहाँ लेकर आए थे और उन्हें ही मूल मंदिर का निर्माण कराया था। बाद में नष्ट हो गया था मूल मंदिर। कब निर्माण हुआ था और कब नष्ट हुआ था इस बारे में कुछ स्पष्ट नहीं है। केसरी ने भी एक मंदिर का निर्माण कराया था। ऐसा माना जाता है कि वर्तमान में पैंसठ मीटर ऊंचे मंदिर का निर्माण बारहवीं शताब्दी के चोल गंगदेव अनंग भीमदेव ने कराया था, परंतु जगन्नाथ संप्रदाय वैदिक काल से लेकर अब तक मौजूद है। एक बार बहन सुभद्रा को अपने भाइयों से कृष्ण और बलराम जी से नगर को देखने की इच्छा प्रकट की तो फिर क्या था, दोनों भाइयों ने अपनी बहन की इच्छा को पूरा करने के लिए भव्य रथ तैयार कराया और उस पर सवार होकर तीनों नगर भ्रमण के लिए निकाले गए थे। इसी मान्यता को मानते हुए हर साल पुरी में जगन्नाथ रथ यात्रा का आयोजन होता है। रायसेन बेगमगंज से हमारे संवाददाता Sharad Sharma की स्पेशल रिपोर्ट।